नमस्कार, मैं हूं मनीषा झा, आप देख रहे हैं ABNN NEWS. केंद्र सरकार ने कोरोना की तीसरी लहर के खतरे को देखते हुए लोगों से कोरोना वैक्सीन लगवाने और घर पर ही त्योहार मनाने की अपील की है। इसके अलावा सरकार का कहना है कि टीका लगवाने के बाद भी लोगों को भीड़-भाड़ से बचना चाहिए। दरअसल स्वास्थ्य मंत्रालय ने गुरुवार को मीडिया से बात करते हुए कहा कि हमें बड़े पैमाने पर लोगों को जुटाने से बचना चाहिए और यदि ऐसा करना बेहद ज़रूरी होता है तो ये सुनिश्चित किया जाए कि शामिल होने वाले सभी लोगों का टीकाकरण हो चुका हो। इसके साथ ही हेल्थ मिनिस्ट्री ने टीकाकरण कराने और कोविड प्रोटोकॉल का सख्ती से पालन करने की हिदायत भी दी है। केंद्र ने कहा कि ये सही है कि वीकली पॉजिटिविटी रेट में कमी देखने को मिल रही है, लेकिन अब भी कोरोना की दूसरी लहर हमारे बीच से गई नहीं है। सरकार के मुताबिक अब तक देश के 16% वयस्कों को कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज लग चुकी है। इसके अलावा 54% वयस्कों को कम से कम एक टीका लगा है। हालांकि यही नहीं, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, दादर और नागर हवेली में भी सभी वयस्कों को कोरोना वैक्सीन का पहला टीका लग चुका है। बहरहाल हेल्थ मिनिस्ट्री ने कहा कि तीसरी लहर के आने की आशंका जाहिर की जा रही है। इसके अलावा आने वाले दिनों में त्योहारी सीजन भी रहेगा, ऐसे में भारी भीड़ के बीच जाने से बचना चाहिए। यदि जाना भी है तो सुरक्षा के नजरिए से कंप्लीट वैक्सीनेशन होना बेहद जरूरी है। साथ ही सरकार ने यह भी सलाह दी कि सभी लोगों को त्योहारों को घर पर ही मनाना चाहिए। इसके अलावा कोरोना प्रोटोकॉल का पालन पहले की तरह ही जारी रहना चाहिए। यही नहीं, उन लोगों को भी वैक्सीन लेने के लिए प्रेरित करना चाहिए जिन्होंने अब तक वैक्सीन नहीं लगवाई है। इस बीच बता दें कि हेल्थ मिनिस्ट्री ने कहा कि देश भर में अब तक कोरोना के नए डेल्टा प्लस वेरिएंट के 300 से ज्यादा केस मिल चुके हैं। तो फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए ABNN NEWS के साथ।